हाँ, तो इसमें तो मतलब Eknath Shinde जी की कुर्सी बच गई है, लेकिन Uddhav Thackeray के ग्रुप में हलचल मच गई है। मतलब जो स्पीकर ने फैसला दिया है, ये फैसला नियम के मुताबिक है, कानून के मुताबिक है और टू थर्ड मेजॉरिटी के माध्यम से मतलब Eknath Shinde के जी के पास थर्टी सेवन एम एल ए है और इसीलिए इलेक्शन कमीशन ने भी मतलब सही शिवसेना Eknath Shinde जी के ही मानी थी। उस पर माननीय rahul narwekar जी जो महाराष्ट्र विधानसभा के स्पीकर है, उन्होंने फैसला वक्त दिया, फैसला देते वक्त उन्होंने बताया है कि 1999 में शिवसेना ने जो संविधान बनाया था, कॉन्स्टिट्यूशन बनाया था और अभी जो नया कॉन्स्टिट्यूशन बनाया है, तो जो पुराना कॉन्स्टिट्यूशन है उसको ही स्वीकार किया जा सकता है, नए कॉन्स्टिट्यूशन को हम स्वीकार नहीं करेंगे। जिस तरह मतलब सुनील प्रभु जी ने एज ए व्हिप जो 16 एमएलए को Eknath Shinde जी के साथ सस्पेंड करने का निर्णय लिया था Uddhav Thackeray जी के आदेश पर, तो माननीय स्पीकर जी ने बताया है कि भाई Uddhav Thackeray जी को अकेले को कोई अधिकार ऐसा नहीं है, पक्ष प्रमुख के नाते किसी को सस्पेंड करने का, पार्टी से निकालने का अधिकार नहीं है। और अभी मतलब Eknath Shinde जी की कुर्सी बच गई है, स्पीकर ने Eknath Shinde जी के बाजू से निर्णय दे दिया है और Uddhav Thackeray को बहुत बड़ा झटका बैठा है। तो मुझे लगता है कि मैं माननीय rahul narwekar ने जी जी ने जो निर्णय दिया है उसका मैं स्वागत करता हूँ। वही निर्णय होने की हमें अपेक्षा थी और वैसा निर्णय हो चुका है। अभी Eknath Shinde जी मुख्यमंत्री के तौर पर बरकरार रहेंगे और असली शिवसेना जो है, असली शिवसेना Eknath Shinde जी की है, यही मतलब उन्होंने माना है। जिस तरह भरत गोगावले जी को व्हिप के रूप में उनका नाम अनाउंस किया था Eknath Shinde जी ने, तो उसको ही सही व्हिप माननीय स्पीकर जी ने माना है। और जो सुनील प्रभु जी जो उनके व्हिप थे उसको ही लीगल माना है। तो ये फैसला जो आया है ये बहुत अच्छा फैसला है और ये फैसला संविधान के मुताबिक है, कानून के मुताबिक है और इसीलिए मैं इस निर्णय का स्वागत करता हूँ।
अठावले साहब, लेकिन इस फैसले का महाराष्ट्र की राजनीति पर 2024 के लोकसभा चुनाव पर कितना असर डालेगा?
हाँ, तो मतलब ये जो फैसला आया है उससे और भी हमको फायदा होगा। जो हमने 45 सीटें चुनकर लाने का ऐलान हमारा है, हमारी कोशिश है, 40 प्लस सीटें जीतने की भूमिका हमारी है ही है। उसके मुताबिक ये फैसले का भी आने वाले अप्रैल मई में जो लोकसभा का चुनाव आएगा उसमें हमें और भी ज़्यादा फायदा होगा।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।